और स्वागत है आप सभी का आपके अपने ही YouTube channel BEd exam पर। और फटाफट से आज जो हम लोग बात करने वाले हैं वहाँ पर चलते हैं, यानी कि उस टॉपिक पर चलते हैं। और टॉपिक ये है कि हम अब हमारे जो suheldev university के एग्ज़ाम्स हैं वो प्रस्तावित हो चुके हैं, तेरह तारीख से एग्ज़ाम्स हैं। तो हमारे पास एक अच्छी बात यह है कि हमारे सामने ही अभी जस्ट थोड़े दिन पहले ही पूर्वांचल यूनिवर्सिटी के सेम पेपर्स के एग्ज़ाम्स हुए हैं। तो हमारे पास अच्छी बात यह है, एक अच्छा एडवांटेज ये है कि हम वहाँ जो भी एग्ज़ाम का पैटर्न रहा है उसको फॉलो कर सकते हैं और उसके अनुसार अपनी तैयारी को बहुत बेहतर कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पास में एकदम ताज़ा फ्रेश एग्जाम्पल है कि किस तरह के प्रश्न आ रहे हैं और किस तरह के क्वेश्चन आएँगे। तो अभी इस चैनल के माध्यम से मैं कोशिश कर रहा हूं कि वो सारे पेपर्स मैं पहले आप लोगों को पहुंचा दूं, यानी कि मैं सारे पेपर्स अभी अपलोड करने वाला हूं। उसके बाद मैं फटाफट से कोशिश ये करूंगा कि जितने ज़्यादा क्वेश्चंस हो सके, पहले तो ये सारे पेपर्स मैं आपको सॉल्व करके दूंगा, चाहे वो पेडागॉजी के हों या फिर आईसीटी और Educational technology या फिर बात करें Knowledge and Curriculum की, तो ये सारे पेपर्स मैं आपको सॉल्व करके भी दे देता हूँ। इसके अलावा और जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन मैंने पहले शेयर किए हैं आप वो भी यहाँ पर देख सकते हैं। साथ ही साथ अगर कुछ एक्स्ट्रा कंटेंट मेरे पास है जो आप लेना चाहते हैं तो वो आप मुझसे ले सकते हैं, आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं या मेरे टेलीग्राम चैनल पे भी आ सकते हैं। तो उसका दोनों का ही लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ और आप वहाँ से ज्वाइन कर लीजिए। आइए क्वेश्चन देख लेते हैं जो वर्ष 2022 में Educational technology में पूछा गया है, ताकि एक ओवरव्यू भी हो सके और मैं एक तरह से आपको ये भी बता सकूं कि paper का एनालिसिस क्या रहा, किस तरह का paper आया दोस्तों। तो जो मुझे समझ में आ रहा है, जो मुझे लग रहा है, वो मैं आपको बताने का प्रयास करता हूँ। देखिए दोस्तों, Educational technology आईसीटी का paper हमेशा से ही अच्छा paper होता है, स्कोरिंग paper होता है, तो <clears throat> उसके हिसाब से हम इसका एनालिसिस करेंगे। आप सबको पता है एग्ज़ाम जो है तीन घंटे का है, paper में कोई बदलाव नहीं, फॉर्मेट में कोई बदलाव नहीं है, बिल्कुल उसी तरह से है। अब आइए paper पे चलते हैं। पहले स्टार्ट करेंगे वेरी शॉर्ट टाइप आंसर से। सो वेरी शॉर्ट जो आंसर टाइप क्वेश्चन है, यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो वो आपको दो नंबर के क्वेश्चन मिलेंगे दस और पचास वर्ड में इनका आंसर करना रहता है, जैसा कि आपको पहले से पता ही है। पहला प्रश्न है दोस्तों, यहाँ पर देखेंगे डिफाइन सॉफ्टवेयर अप्रोच, यानी कि मृदा उपागम को परिभाषित करिए। देखिए आईसीटी में आपको पता है कि आईसीटी क्या है आपका। आईसीटी मतलब एक कंबाइंड वर्ड है, एक सामूहिक शब्द है जिसके अंतर्गत सॉफ्टवेयर भी आते हैं, आपके हार्डवेयर भी आते हैं, वो सारे यंत्र, वो सारे मशीन, वो सारे टेक्निक्स आती है, वो टीचर ट्रेनिंग टेक्निक्स आती है, वो यूजर ट्रेनिंग टेक्निक्स आती है। तो वो हर एक चीज़ जो कि इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी की मदद से सूचना और संचार को, यानी कि इंफॉर्मेशन और कम्युनिकेशन के आदान प्रदान को बेहतर बनाती है, वो आईसीटी कहलाती है। तो खैर इसमें जब सॉल्यूशन के साथ मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा तो डिटेल में बताऊंगा। तो पहला क्वेश्चन तो ये था। दूसरा क्वेश्चन है write components of teaching models. जी हाँ दोस्तों, टीचिंग मॉडल्स के कंपोनेंट्स के बारे में लिखना है।
राइट यानी कि define the phases of micro teaching, सूक्ष्म शिक्षण की अवस्थाएँ लिखिए। देखिए दोस्तों, जैसा कि क्वेश्चन मैं देख पा रहा हूँ, क्वेश्चन रिपीट जरूर हो रहे हैं लेकिन थोड़ा अलग टाइप से हूबहू प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को यहाँ पर आप देखेंगे कि हूबहू जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को जस्ट रिपीट नहीं कर दिया गया है। क्वेश्चन तो वही हैं जो पहले पूछे गए थे, लेकिन शब्दों को बदल दिया गया और क्वेश्चन भी अब मैं आपको बोल सकता हूँ, मैं देख जैसा रहा हूँ क्वेश्चन को वेरी शॉर्ट में, तो कुछ क्वेश्चन काफ़ी नए हैं। तो आइए उन क्वेश्चन को भी मैं अपनी तरफ से जो मुझे समझ में आता है वो बताता हूँ। Define personalise system of instruction. देखिए ये रिपीटेड क्वेश्चन है कि पर्सनलाइज सिस्टम ऑफ इंस्ट्रक्शन क्या है। व्यक्तिगत अनुदेशन प्रणाली को परिभाषित कीजिए। लैंग्वेज लैबोरेटरी, ये देखिए कई बार मैंने आपके साथ में डिस्कस किया है, इसके नोट्स भी मैंने आपको शेयर किए हैं। Write about the importance of ICT in education. देखिए ये तो हमेशा से आईसीटी का एक ऐसा क्वेश्चन जो आता ही रहता है, हमेशा रिपीट होगा, चाहे कभी भी एग्जाम हो, आज से 10 साल बाद भी अगर आईसीटी का एग्जाम होगा तो वहाँ पर आपको ये क्वेश्चन मिलेगा। उसके बाद define computer assisted instruction, computer सह अनुदेशन को परिभाषित कीजिए। ये क्वेश्चन मैंने डिस्कस किया हुआ है दोस्तों, यानी कि जब अनुदेशन की प्रक्रिया को कंप्यूटर के माध्यम से करते हैं, खासतौर पर यह उन लोगों के लिए ज़्यादा अच्छा और लाभकारी होता है जो लोग शारीरिक रूप से विकलांग होते हैं या जिनकी पढ़ने की क्षमता थोड़ी कम होती है। लेकिन ये साम-, आ, सामान्य जो छात्र हैं, पढ़ने वाले छात्र हैं, उनके लिए भी सहायक है। पर मैं कह रहा हूँ कि ये उसका इस्तेमाल जो है, कंप्यूटर सहायक अनुदेशन का इस्तेमाल बेहतर और हो जाता है जब हम विभिन्न क्षमता वाले लोगों के साथ में काम करते हैं। What is virtual classroom? जी हाँ दोस्तों, अच्छा क्वेश्चन है। वर्चुअल क्लासरूम यानी कि जो हमारा ऑनलाइन क्लासरूम होता है वही होता है। ऐसा क्लासरूम जहाँ की फिजिकली ना तो स्टूडेंट अवेलेबल है और ना ही टीचर अवेलेबल है, लेकिन क्लासेस चलती हैं। जहाँ की टीचर अपने घर पे या अपने स्थान पर और छात्र अपने अपने घरों से अपने अपने स्थान से कंप्यूटर के माध्यम से, इंटरनेट के माध्यम से आपस में जुड़े हुए हैं। इंटरनेट में जोड़ने का एक साधन है, इंटरनेट के माध्यम से एक किसी मेन कंप्यूटर से जुड़ते हैं जहाँ की और बाकी सारे स्टूडेंट बिल्कुल क्लासरूम के वातावरण जैसा ही बात करते हैं। लेकिन क्योंकि क्लासरूम के जैसा वातावरण यानी कि वर्चुअल है, वैकल्पिक है, आभास कराता है, इसीलिए इसे हम लोग वर्चुअल क्लासरूम कहते हैं। ये वास्तविक क्लासरूम नहीं होता है, लेकिन सारी गतिविधियां, पढ़ाई लिखाई, प्रश्न पूछना, होमवर्क देना, हर एक चीज़ जो है वास्तविक क्लासरूम के जैसा ही यहाँ पर संचालित किया जाता है। आइए देखते हैं यहाँ पर। इसके अलावा जस्ट मिनट, जो क्वेश्चन रह गया है मैं आपको दिखा दूँ। Write the difference between internet and intranet. अगर उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने ये क्वेश्चन तो पहले भी किया होगा इंटरनेट, लेकिन ये नया क्वेश्चन है जैसे मैं आपको बता रहा हूँ। इंटरनेट यानी कि विश्व भर में फैले हुए कंप्यूटरों का जाल जो आपस में सूचनाओं का आदान प्रदान करते हैं through the protocol of internet, यानी कि आईपी और आप लोगों ने पढ़ा होगा ना, internet protocol I P B six, I P B four, तो वही सारे प्रोटोकॉल्स के माध्यम से यू आर एल और रिसोर्स लोकेटर के वर्ल्ड वाइड वेब के माध्यम से, तो अलग-अलग साधनों के माध्यम से इंटरनेट आपस में जुड़ा। इंट्रानेट, इंट्रानेट का मतलब होता है कि जो आपके आसपास के, आपकी बिल्डिंग के अंतर्गत ही कुछ ऐसे आपस में कंप्यूटर जुड़े हुए हैं जो बहुत बहुत लंबे क्षेत्र में नहीं है। डिफाइन ईमेल, ये तो कई बार पूछा गया प्रश्न है, तो उम्मीद करता हूँ आप इसको लिख सकते हैं। ईमेल अर्थात कि इलेक्ट्रॉनिक मेल, यानी कि ईमेल यानी कि अपनी सूचना को, अपनी जानकारी को, अपने बातों को किसी के साथ शेयर करने का ये इलेक्ट्रॉनिक माध्यम है। तो इंटरनेट के माध्यम से जब हम अपने विचारों को, अपनी भावनाओं को, अपनी बातों को किसी के साथ शेयर करते हैं, चाहे वो आधिकारिक बात हो, चाहे किसी को एप्लीकेशन लिख रहे हो या किसी को सूचना दे रहे हो, किसी को हम कुछ बताना चाहते हैं या किसी के साथ कुछ शेयर करना चाहते हैं, साझा करना चाहते हैं, इन सारी चीज़ों के लिए जो है इंटरनेट का इस्तेमाल होता है और उसमें हम इलेक्ट्रॉनिक मेल का इस्तेमाल करते हैं। ईमेल के अलग-अलग प्रकार आपको पता है कि गूगल के द्वारा सर्विस जो प्रोवाइड करी जाती है ईमेल को, उसे एक जी मेल कहते हैं। याहू के द्वारा जो सर्विस प्रोवाइड करी जाती है उसे याहू मेल कहते हैं। तो इस तरह से जिस कंपनी के द्वारा जो सर्विस प्रोवाइड कराई जाती है अलग-अलग तरह से उनके नाम से वो ईमेल सर्विसेज जानी जाती है। आइए वेरी शॉर्ट के बाद अब शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन यानी कि सेक्शन बी में चलते हैं। दोस्तों बात करेंगे सेक्शन बी की, तो यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ले लेते हैं। और पहला क्वेश्चन है हमारे पास में, what do you mean by teaching model and what is the importance of teaching model in classroom teaching. शिक्षण प्रतिमानों से आप क्या समझते हैं और साथ ही साथ आपको ये बताना है कि कक्षा शिक्षण में शिक्षण प्रतिमान का क्या महत्व है। क्वेश्चन डिस्कस किया हुआ है, पहले भी रिपीटेड है, तो घबराना नहीं है आपको। ये क्वेश्चन अच्छा प्रश्न है तो हम आराम से इसको कर लेंगे। अथवा आप लिख सकते हैं यहाँ पे role of computer in education, describe the role of computer in education. शिक्षा में कंप्यूटर की उपयोगिता की संक्षिप्त व्याख्या कीजिए। बहुत ही अच्छा रेगुलर हर बार आने वाला क्वेश्चन है और मुझे लगता नहीं कि आप में से कोई भी ऐसा आदमी है या कोई भी ऐसा छात्र होगा जो कि शायद इस प्रश्न को ठीक से ना लिख पाए, पर इसका आंसर मैं आपको शेयर करूंगा, तो घबराइए नहीं बिल्कुल भी। What is multi sensory instruction define in brief, पहले ही डिफाइन किया हुआ है, ये क्वेश्चन पहले अटेम्प्ट किया हुआ है, चैनल पे भी है, आप चेक भी कर सकते हैं और मैं दोबारा से भी इसको पोस्ट करूंगा। सो, बहु इंद्रिय अनुदेशन क्या है, संक्षिप्त में उदाहरण सहित इसकी व्याख्या कीजिए। अगला प्रश्न है describe any two importance of internet in education. बहुत ही इजी और बहुत ही सरल सा क्वेश्चन है कि शिक्षा में इंटरनेट की किन्हीं दो उपयोगिताओं के बारे में लिखिए। तो देखिए शिक्षा में उपयोगिता के बारे में बात करें तो अन्य है, मतलब कितने सारे अनेकों अनेक उपयोग हैं। सबसे पहले तो ये है कि वर्चुअल क्लासरूम। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि अभी बहुत ओपन एजुकेशन जो हुआ है, डिस्टेंस एजुकेशन जो हुआ है, इस तरह की जो अवधारणा थी, इस तरह की जो सोच थी, उसको पूरा करने में इंटरनेट ने बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका और बहुत ही सकारात्मक रूप से और अब बात बोले बहुत ही सफलतापूर्वक इस अवधारणा को, इस विचार को और इस जो पूरी शिक्षा व्यवस्था है, ख़ासतौर पे जो ऑनलाइन व्यवस्था है या फिर आपकी ओपन एजुकेशन की व्यवस्था है, इसको पूरा करने में मदद की है। तो सबसे पहले आप लिख सकते हैं वर्चुअल क्लासरूम का कॉन्सेप्ट कि वर्चुअल क्लासरूम की मदद से जो है छात्र दूर दूर रहते हुए, शिक्षक दूर दूर रहते हुए, अपने अपने स्थान पर रहते हुए एक सिंगल कंप्यूटर के माध्यम से जुड़कर पूरी तरह से वो सारी शिक्षाएँ वगैरह ले सकते हैं जैसा कि और छात्र लेते हैं। साथ ही साथ higher level of research, higher level of training, higher level of skill development, साथ ही साथ में स्टूडेंट को बहुत हेल्प हो जाती है। अब उनको जब मन करे तब वो अपनी सुविधा अनुसार, अपने टाइम के अनुसार, अपने कंफर्ट के अनुसार जो है चीज़ों को सीख सकते, समझ सकते हैं। इंटरेस्टिंग बना है चीज़ें। अब जो है three D, two D graphics वगैरह की यूज़ से जो टॉपिक पहले समझना थोड़ा कठिन होता था अब वो ज़्यादा ईजी हो गया। तो ये सारी चीज़ें हम यहाँ पर लिखने वाले हैं और आगे जब मैं आंसर पोस्ट करूँगा तो आप यहाँ पर उसको देखेंगे भी। राइट इन प्रश्न संख्या चार है, write a short note on the concept and importance of micro teaching. Micro teaching का वीडियो मेरे चैनल पे पहले से पोस्ट है, आप प्लीज़ इसको देखिएगा कि सूक्ष्म शिक्षण के संप्रत्यय एवं महत्व की संक्षिप्त व्याख्या कीजिए। तो ये क्वेश्चन ऑलरेडी मैंने सॉल्व किया हुआ है दोस्तों, आप देखिएगा जरूर। इवन मैंने दोस्तों के साथ जो भी आप लोग हैं मेरे साथ जुड़े हुए, मैंने आपको पीडीएफ वगैरह भी शेयर किया हुआ है, प्लीज़ देखिएगा, उसको पढ़िएगा ज़रूर। आइए अगला प्रश्न ले लेते हैं यहाँ से, और अगला प्रश्न है यहाँ पर, हाँ, यहाँ पे देखेंगे चार के बाद में पाँच नंबर प्रश्न में टीचिंग साइंस के बारे में। देखिए चार प्रश्न हो गए, चार के अथवा में है हमारे पास में। Teaching is a science as well as an art of art proof it. देखिए शिक्षा क्या है, कला एवं विज्ञान दोनों है। बिल्कुल दोस्तों, शिक्षा एवं कला तो है ही। शिक्षा एक कला है क्योंकि ये एक, एक ऐसी गतिविधि होती है जहाँ शिक्षक को जो है अपने छात्रों को पढ़ाने के लिए कई बार जो है ऐसे ऐसे माध्यम का प्रयोग करना पड़ता है जो कि छात्रों को बेहतर तरीके से सिखा सके। तो ये सीखने की भी जो एक बात है, ये कला है। और किस तरह से बेहतर तरीके से आपके छात्र प्रभावित होंगे, किस तरह से आप अपने छात्रों को बेहतर सीखने के लिए प्रभावित कर सकते हो, प्रोत्साहित कर सकते हो, ये एक कला है। लेकिन ये एक विज्ञान भी है क्योंकि इसको सीखा जा सकता है। इसके पीछे विज्ञान का एक लॉजिक होता है कि आप देखिए, अगर आप मान के चलिए बहु इंद्रिय अनुदेशन माध्यम का प्रयोग करते हैं, प्रोग्राम इंस्ट्रक्शन टेक्निक का इस्तेमाल करते हैं, तो ये जो तरीके होते हैं इनके पीछे लॉजिक है, इनका प्रूफ है आपके पास में। और जब आप इस तरह से काम को करते हैं तो कहीं ना कहीं आपका काम बेहतर होता है। तो खैर इस क्वेश्चन का आंसर मैं आपको शेयर करूंगा। बहुत ही अच्छा और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन मुझे लग रहा है क्योंकि इसका आंसर भी देने में मज़ा आएगा और आपको भी इस तरह के क्वेश्चन को एग्जाम में ज़रूर लिखना चाहिए। तो मैं ज़रूर आपको इसके शेयर करने वाला हूँ।
आइए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखेंगे अगला प्रश्न की what do you mean by stimulated teaching, describe it advantages. देखिए, अनुकरणीय शिक्षा को परिभाषित करते हुए इसकी उपयोगिता के बारे में लिखना है। जी हाँ दोस्तों, तो अभी यहाँ पर बोला जा रहा है कि स्टिमुलेटेड यानी कि अनुकरणीय शिक्षा। तो जब ऐसे क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कि टीचर कुछ ऐसी गतिविधियाँ करता है, टीचर कुछ ऐसे प्रश्न आपसे करता है और टीचर आपको ऐसे अवसर देता है जिससे कि आप पढ़ने के लिए प्रेरित होते हैं, चीज़ों को सीखने के लिए प्रेरित होते हैं, क्लासरूम में आने के लिए प्रेरित होते हैं। इसके लिए टीचर जो है अपने क्लासरूम में अच्छा वातावरण निर्माण करता है। टीचर आपके क्लासरूम में एक ऐसी स्थिति का निर्माण करता है, चाहे वो आपका टीचिंग एड्स की मदद से क्लासरूम को मनोरंजन बनाने की बात हो या फिर आपसे प्रश्न पूछकर आपसे ही क्वेश्चन के आंसर निकालने की बात हो। ये अलग-अलग गतिविधियाँ करके टीचर आपके क्लासरूम को इतना स्टिमुलेटेड कर देता है, इतना स्टिमुलेट कर देता है, इतना मनोरंजक बना देता है कि बच्चे जो हैं आके पढ़ना चाहते हैं, बच्चे स्कूल आना चाहते हैं, विषय में उनका मनोरंजक तरीके से मन लगता है, तो ज़रूर छात्र जो है कहीं ना कहीं विषय में ज़्यादा इच्छा अनुसार ज़्यादा सक्रियता के साथ में चीज़ों को सीखते हैं। ये टॉपिक हम करेंगे यहाँ पर और मैं आपको इसके नोट्स भी शेयर करूँगा। चलिए आगे अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों। इसके अथवा में आप कर सकते हैं what do you mean by programmed learning. जी हाँ, what is the role of program material in learning of a learner. तो यहाँ पर पूछा गया है कि अभिक्रमित अनुदेशन से आप क्या समझते हैं, एक विद्यार्थी के अधिगम में अभिक्रमित सामग्री की क्या भूमिका होती है। देखिए सरल क्वेश्चन है, कई बार पूछा भी गया है और महत्वपूर्ण बात यह है दोस्तों कि ये जो क्वेश्चन हम लोग यहाँ पे कर रहे हैं ना, ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो बार बार रिपीट होता है। तो ये रिपीटेड क्वेश्चन है। अभिक्रमित अनुदेशन से आप क्या समझते हैं, एक विद्यार्थी के अधिगम में अभिक्रमित अनुदेशन की क्या भूमिका होती है। तो रिपीटेड क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है। आइए अगले प्रश्न में चलते हैं और यहाँ पर है कि elucidate the need of communication in technology. हाँ दोस्तों, शिक्षण में संप्रेषण की आवश्यकता पर प्रकाश डालिए। सिंपल सा क्वेश्चन है कि भाई किस तरह से जो हम लोग आपस में बातचीत करते हैं, आपस में चर्चाएँ करते हैं, टीचर बच्चों से बात करता है, बच्चा टीचर से बात करता है, बच्चे बच्चे आपस में बात करते हैं, एक बच्चा दूसरे टीचर से या एक बच्चा दूसरे शिक्षक से बात करता है या दूसरे छात्र से बात करता है, ये हर तरह की जो बातचीत होती है ना क्लासरूम स्तर पर, इसे हम लोग बोलते हैं कम्युनिकेशन इन टीचिंग। तो इसे हम लोग को समझना है। अच्छा प्रश्न है और मैंने शायद इसका आंसर भी शेयर किया है। आप प्लीज़ चैनल पे एक बार चेक ज़रूर करिएगा और अगर नहीं भी मिलता तो कोई बात नहीं है, मैं इन सब क्वेश्चन के आंसर दे रहा हूँ दोस्तों, बिल्कुल भी घबराने की बात नहीं है। जब तक आप लोग के एग्ज़ाम चल रहे हैं मैं अपना पूरा प्रयास कर रहा हूँ कि आपको जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने ऑलरेडी दे रखे हैं या फिर उसके अलावा मैं और भी क्वेश्चन आपको शेयर ज़रूर करूँगा।
अगला प्रश्न है कि discuss about the types of educational technology in brief, यानी कि शैक्षिक तकनीकी के विभिन्न प्रकारों की संक्षिप्त व्याख्या करिए। हाँ दोस्तों, बहुत ही अच्छा है और रिपीटेड क्वेश्चन है ये भी, तो मैं आपको बताता चल रहा हूँ कौन से क्वेश्चन रिपीट भी हुए ताकि आपका जो एक ब्रीफ है, आपको जो एक आइडिया होना चाहिए वो रहे यहाँ पर। आइए आगे देखते हैं। <clears throat> Differentiate between linear and branch programmed instruction and describe in detail the process of construction program learning material. ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठाकर देख लीजिए, आपको दिख जाएगा। बट मैं अभी यहाँ पर इनको भी सॉल्व करके आपको ज़रूर दे दूंगा, तो आप बिल्कुल भी घबराइएगा नहीं कि रैखीय अभिक्रमित अनुदेशन एवं शाखीय अभिक्रमित अनुदेशन में क्या अंतर है, स्पष्ट रूप से समझाना है, तथा अभिक्रमित अनुदेशन की सामग्री के निर्माण की प्रक्रिया के बारे में भी यहाँ पर चर्चा करनी है हमें। तो कर ले देंगे चर्चा, कौन सी बड़ी बात है। आइए अगला प्रश्न देख लेते हैं यहाँ पर। Describe basic teaching model and what is the importance in teaching. बुनियादी शिक्षण प्रतिमान की व्याख्या करते हुए शिक्षण में इसकी उपयोगिता स्पष्ट करिए। Define stages of teaching in detail, शिक्षण में विभिन्न चरणों की विस्तृत व्याख्या करिए। और यहाँ पे एक और प्रश्न ले लेते हैं। Define teaching method, why its knowledge is necessary for a good teacher. अब देखिए, देखिए सारे अच्छे क्वेश्चन आए हैं और इजी क्वेश्चन आए हैं दोस्तों, लेकिन मैं कहूँगा कि अगर इन सारे क्वेश्चन में आप 10 नंबर क्वेश्चन को छोड़ भी सकते हैं, क्योंकि थोड़ा लेंदी क्वेश्चन हो रहा है ये। मतलब इसमें क्या हो रहा है कि आपको जो है, अ, थोड़ा सोच सोच कर लिखना पड़ेगा, तो आप ऐसे प्रश्न को एग्जाम में छोड़ भी सकते हैं। आपके पास में इतने सारे इजी इजी क्वेश्चन है, जैसे प्रश्न संख्या 11 देखिए, वो हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं और देखिए कितना सरल है। यहाँ पर हम प्रश्न संख्या 11 पे चर्चा करते हैं। What do you mean by educational technology, discuss system approach in detail. अब देखिए इस तरह के प्रश्न हम क्यों ना करें एग्जाम में, जो हमें आसान भी लगता है और साथ ही साथ में इसका आंसर लिखना भी आसान है। तो ये क्वेश्चन आप देख लीजिए, इनके आंसर मैं आपको शेयर कर रहा हूँ, आप भी अपने लेवल पे तैयार करिए। इसके बाद हम नॉलेज एंड करिकुलम का भी पेपर शेयर करते हैं आपके साथ में। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद।